दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप लोग ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जूलियो कोर्टाज़ार की एक Short Story Blow-Up को कवर करने जा रहे हैं। दोस्तों, मैंने कुछ दिन पहले मेरे चैनल पे एक वीडियो अपलोड किया था जहाँ पर मैंने इस Short Story से जुड़ा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर बात किया था जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो दे-, उस वीडियो को देख सकते हैं, मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इस ब्लो अप जो Short Story है इसका कंप्लीट एनालिसिस करने जा रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाद बेल आइकन को प्रेस कर ऑल क्वेश्चन क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स बी। दोस्तों, अ, ब्लो अप जो Short Story है, इस Short Story को शुरू करने से पहले हमें थोड़ा ऑथर के बारे में और इस Short Story के बारे में एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए। दोस्तों, इस Short Story का जो, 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 इस Short Story का जो ऑथर है उनका नाम है जूलियो कोर्टाज़ार। इनका जन्म हुआ था 1914 को, अ, और ये एक मल्टी टैलेंटेड थे। ये, अ, स्टोरी राइटर के साथ साथ नॉवेलिस्ट भी थे और इन्होंने बहुत सारे नॉवेल को लिखा है। ये, ये दोस्तों जो Short Story है ब्लो अप, ये उनका collection, Short Story collection Blow-Up and other story से लिया गया है। दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में एनालिसिस दे दूंगा, कंप्लीट समरी दे दूंगा, लेकिन आपको इस Short Story को पढ़ना पड़ेगा क्योंकि दोस्तों एनालिसिस में सब कुछ बताना संभव नहीं होता। तो मैं जो भी एनालिसिस है वो तो मैं आपको दे दूंगा, लेकिन आपको खुद भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस Short Story में ऑथर ने एक डिफरेंट सब्जेक्ट को डील किया है। तो इस Short Story का जो मेन कैरेक्टर है उसका नाम है रोबर्टो माइकल। ये दोस्तों, आ, एक फ़ोटोग्राफ़र है, एक ट्रांसलेटर है। ये दोस्तों ये श-, इस Short Story का जो सेटिंग है वो पेरिस में रखा गया है। तो क्या होता है कि नवंबर मंथ है और जो रोबर्टो माइकल है वो अपने अपार्टमेंट से बाहर आता है अपने कैमरा के साथ, और उसका एम ये होता है कि बहुत ही अच्छा मौसम है तो वो बाहर निकलेगा, कुछ फ़ोटो खींचेगा। तो वो क्या करता है, अपने अपार्टमेंट से बाहर निकल कर जो पेरिस के जो रास्ते हैं वहाँ पे वो चलना शुरू करता है। चलते चलते वो फोटोग्राफी से जुड़ा कुछ इंपॉर्टेंट बात करता है, जैसे कि क्या इंपॉर्टेंस है फोटोग्राफी का, कैमरा कैसे, आ, हमें इम्पोर्टेंस है। उसके बाद जो अपकमिंग जो फ्यूचर फोटोग्राफर है उनके लिए वो कुछ इंपॉर्टेंट बात करता है रिलेटेड टू फोटोग्राफी। तो ये सब बात करते करते जो रोबर्टो माइकल है वो एक स्मॉल पार्क में जाकर पहुंचता है। पार्क में जाने के बाद वो एक स्ट्रेंज कपल को देखता है। यहाँ पे दोस्तों स्ट्रेंज कपल मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो कपल रोबर्टो माइकल पार्क में देखता है उसमें जो लड़का था वो बहुत ही यंग था और जो लेडी थी वो बहुत ही एजेड थी, उसका बहुत ही एज था। तो वो जब पार्क में जाकर वो कपल को देखता है तो वो बहुत ही ऑब्जर्व करता है वो कपल को। पहले उसको लगता है कि वो, अ, माँ बेटे है, सन एंड मदर है, लेकिन बाद में जाकर उन दोन-, दोनों का बॉडी लैंग्वेज से जो रोबर्टो माइकल है उसको पता चलता है कि ये दोनों माँ बेटे नहीं है, ये, ये उनका बीच में शायद कुछ चल रहा है, ये कपल है। लेकिन दोस्तों रोबर्टो माइकल ये भी नोटिस करता है कि जो लड़का था वो बहुत ही अनकंफर्टेबल था उस लेडी के साथ।
क्योंकि उनका एज बहुत था तो बहुत बहुत ही अनकंफर्टेबल था। और दूसरी तरफ़ जो लेडी थी वो बहुत ही चालाक थी, वो उस लड़के को अपने ट्रैप में फैलना चाहती थी। तो ये सब दोस्तों रोबर्टो माइकल पार्क में खड़ा होकर ये सब चीज़ें ऑब्जर्व करता है, देखता है और वहाँ पर खड़ा रहते रहते वो एक बायोग्राफी सोचता है उस बॉय को लेकर, क्योंकि वो एक क्रिएटिव पर्सन था, जो रोबर्टो माइकल था वो एक क्रिएटिव पर्सन था, वो फोटोग्राफर था, उसके अंदर हमेशा ही जो फिल्म फ़ोटो ये सब चलता रहता था। तो वो वो जब उन कपल को देख रहा होता था तो तभी वो उसके अंदर एक बायोग्राफी का इमेजिनेशन आता है उस बॉय को लेकर। तो ये सोचता है कि इस बायोग्राफी में वो जो लड़का है वो एक स्कूल बॉय है और एक इन्फ्लुएंशियल फैमिली से बिलोंग करता है, वो पेरिस के स्ट्रीट में चल रहा है इन सर्च ऑफ रोमांस। तो ये सब चीज़ वो अपनी इमेजिनेशन में ही सोचता रहता है। दोस्तों सोचते सोचते वो क्या करता है, अपने कैमरा को लेकर जो कपल थे उनके अराउंड वो फोकस करता है और एक फ़ोटो खींचता है। उसके बाद दोस्तों फ़ोटो खींचने के बाद जो जो कपल है उसमें जो लेडी थी वो आकर ये सब चीज़ें वो नोटिस करती है और आकर रोबर्टो माइकल के ऊपर बहुत ही गुस्सा करती, करती है कि विदाउट परमिशन उसने क्यों उनका फ़ोटो लिया, ये सब चीज़ें बहुत ही झगड़ा होता है। और जब दोस्तों ये आर्गूमेंट होता है between the lady and Roberto Michael, तो वो जो लड़का होता है वो भाग जाता है वहाँ से। और वहाँ पे दोस्तों हमें और एक कैरेक्टर को देखने को मिलता है जो पार्क में रहता है, एक मैन है जो अपने कार में ही बैठा रहता है। तो वो बाद में जाकर वो आ, कार से बाहर निकल कर आता है। तो एक और ये कैरेक्टर भी हमें देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों आर्गूमेंट के बाद समहाउ जो माइकल है वो उस प्लेस से आ, चला जाता है अपने घर की तरफ। उसके बाद दोस्तों रोबर्टो माइकल जो है वो घर में आता है और जो फोटोग्राफर जो फोटोग्राफ उसने खींचा था उस पार्क में वो कपल का, उसको वो बड़ा करता है, एनलार्ज करता है और पोस्टर के फॉर्म में अपना जो घर का जो वॉल है उसमें वो आ, पुट करता है उसको, ठीक है। उसके बाद तो जो माइकल है वो हम मैंने पहले क्या था कि जो रोबर्टो माइकल है वो एक फ़ोटोग्राफर के साथ साथ ट्रांसलेटर भी है। तो उसका एक पॉलिटिकल जो ट्रिटाइज था उसको वो ट्रांसलेट करने में ट्रांसलेट करता है और बहुत दिनों से वो ट्रांसलेट कर रहा था, जिसको लिखा था जोस रोबर्टो एलेंदी ने। तो ये जो स्पेलिंग है वो आपके बुक में आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो रोबर्टो माइकल है वो कहीं ना कहीं अपने आप को एक गिल्टी फील करता है, क्योंकि जो फ़ोटो उसने खींचा था वो उधर परमिशन था उस लेडी का, उस कपल का, तो उसके लिए वो थोड़ा गिल्टी फील करता है। और दूसरी तरफ वो खुश भी होता है क्योंकि उसने उस लड़के को भागने का एक चांस दिया उस लेडी से। तो ये सब सोच के वो बहुत ही एक तरफ तो गिल्टी फील करता है, दूसरी तरफ वो खुश भी होता है। उसके बाद दोस्तों अपने रूम में ही बैठ के बैठ के वो वो जो पार्क में जो भी हुआ वो अपनी इमेजिनेशन में सब कुछ फिर से दोहराना शुरू करता है, सोचना शुरू करता है। वो पार्क, उस वो आदमी जो कार में था, उसके बाद वो लड़का और वो लेडी, तो सब कुछ उसके पूरा एज it is उसके माइंड में फिर से रिवर्स होना शुरू होता है। वो घर में बैठ के ये सब सोचता रहता है।
तो ये सोचते सोचते दोस्तों ये जो Short Story है इसका एंड होता है। और तो इस वीडियो में मैं, मैंने दोस्तों आपको ये जो इस Short Story का एनालिसिस है वो मैंने प्रोवाइड करवा दिया है। तो दोस्तों आपको खुद को भी इस Short Story को पढ़ना पड़ेगा ताकि एक होलिस्टिक जो अप्रोच है, जो अंडरस्टैंडिंग है वो आपका हो जाए। तो फिर भी अगर आपका कोई डाउट है इस Short Story से जुड़ा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं। तो आज के इतना दोस्तों, गुड बाय, चलिए स्वस्थ रहिए।